नमस्कार दोस्तों, मैं आर के मिश्रा Engineers Adda पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का नोटिफिकेशंस को अभी अभी जस्ट एक अपडेट आया है। गाइस, आपको भी पता है कि जिस तरह से एयरपोर्ट्स के डेवलपमेंट हो रहे हैं उस तरह से एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में बहुत सारे एटीसी की जॉब आने के चांसेस थे, तो हम लोग पहले से कयास लगाए जा रहे थे, राइट। तो अभी एक नोटिफिकेशन भी जारी हुआ है, तो आइए हम समझने की कोशिश करते हैं। इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, सैलरी स्ट्रक्चर क्या होगा, सिलेबस क्या होगा, Exam Pattern क्या होगा, एज लिमिट क्या होगा और कब हमारी वैकेंसी आएगी। देखो, मैं वीडियो शुरू करने के पहले एक बात क्लियर करना चाहता हूं दोस्तों। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं, राइट, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और मोस्ट ऑफ the पहली बार प्रिपरेशंस करने वाले बच्चों का सिलेक्शन नहीं होता है ज़्यादातर से जो नोटिफिकेशंस के बाद प्रिपरेशंस करते हैं। उसका कारण होता है कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाता है। मेरा आप लोगों को सुझाव है कि अगर आप प्रिपरेशंस करना चाहते हैं, एटीसी ऑफिसर्स बनना चाहते हैं, तो आप अभी इस नोटिस के बाद तुरंत प्रिपरेशन शुरू कर दो, ताकि आप लोगों को पहले से बहुत सारी जानकारी रहे। तो गाइस, इसी के साथ वीडियो को शुरुआत करते हैं। देखिए, ये आप लोगों का आज का ही नोटिफिकेशन है जिसमें आप लोगों को एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में नोटिफिकेशन के बारे में बोला जा रहा है। अगर मैं आप लोगों को इसका थोड़ा सा डिटेल समझाने की कोशिश करूं तो इसमें कितनी नंबर ऑफ पोस्ट होंगी वो आपको फर्दर वेबसाइट पे बताया जाएगा। बट ये है कि यहाँ पे recruitment of the junior air traffic controller जिसका इंडिकेटिव नोटिस जारी किया गया है, ये देख सकते हैं यहाँ पे दो दस दो हजार तेईस का है। अगर मैं आगे फर्दर आप लोगों से बात करूं तो इसमें अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात किया जाए तो सिलेक्शन प्रोसेस में बेसिकली इन्वॉल्व जो होते हैं फुल टाइम बैचलर डिग्री आपने अगर आपने बी एस सी से किया है with physics and mathematics as a subject, या आपने इंजीनियरिंग किया हुआ है किसी भी ब्रांच से, आप एलिजिबल हो। बशर्ते यहाँ पे candidate should have minimum proficiency in both spoken and written English आपका ट्वेल्थ या टेंथ में होना चाहिए। तो ये इसकी एक क्राइटेरिया। और फिजिक्स एज ए सब्जेक्ट आप लोगों का, mathematics as a subject B Tech में आप लोगों का एक होना चाहिए। अब यहाँ पे एज लिमिट की बात, अपर एज लिमिट सत्ताईस साल है और बाकी एज पर the category आपको रिलैक्सेशन मिलेगा। दोस्तों, अगर एग्जामिनेशंस एप्लीकेशंस की फीस थाउजेंड रुपी है, बाकी कुछ कैंडिडेट को इससे बाहर का। अब अगर सिलेक्शन प्रोसेस Exam Pattern की बात करें तो इसमें दो पार्ट पूछे जाते हैं। पार्ट ए हमारा जो होता है English comprehension, general intelligence, general aptitude, general knowledge and awareness, जिसके आपको रिस्पेक्टेड क्वेश्चंस यहाँ पे आपको इंडिकेटेड है और आपके मार्क्स भी आपको, राइट। पार्ट बी आपका जो प्योर टेक्निकल होता है, मैथमेटिक्स और फिजिक्स, जो कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का, साइड पर आपको बी एस सी में भी वो घुस सकते हैं, जो कि तीस तीस क्वेश्चंस होते हैं, तीस तीस मार्क्स को होते हैं। टोटल आपका पेपर जो होता है आपको एक सौ बीस क्वेश्चंस, एक सौ बीस मार्क्स का। और पेपर का लेवल भी मैंने ऑब्जर्व किया है, ठीक ठाक देखने को मिलता है। तो गाइस, इसी पेपर को अगर डिकोड करना है, अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो आपको अभी से तैयारी करना पड़ेगा। इस वीडियो का उद्देश्य ही है कि आपको कंप्लीट जानकारी साझा करूं ताकि आप आज से ही प्रिपरेशंस पे लग जाओ। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूं तो सिलेक्शन प्रोसेस में देखिएगा आप लोगों को basic online examination, documents verification और वॉइस टेस्ट होता है। वॉइस टेस्ट आपका नथिंग बट है, सब कुछ हो जाएगा, बशर्ते यह है कि पहले आपका सी बी टी वन निकले, राइट। और उसके बाद अगर सैलरी स्ट्रक्चर की बात किया जाए, एटीसी की सैलरी में मिनिमम बेसिक पेमेंट हमारा चालीस हजार रुपये होती है, बाकी आपको बहुत सारे बेनिफिट्स वगैरह मिलते हैं। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सिलेबस की बात करूँ तो ये आपको इंडिकेटेड सिलेबस आपको दिखाया जा रहा है राइट now. ये हमारा रीजनिंग का सिलेबस है, इन इन टॉपिक से क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे, राइट। अगर हम इंग्लिश की बात करें तो ये आपको इंग्लिश का सिलेबस यहाँ पे मैंने इंडिकेटेड कर दिया है। तो reading reading comprehension, cloze test and detection of error, improving sentence, paragraph, और उसके बाद completion of paragraph, moods, narration, parts of speech, fill in the blank, voice, preposition हो। फिर उसके बाद जनरल नॉलेज में आपको इन सेगमेंट से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे गाइस। तो this is the good news. Complete जानकारी जब मैं आप लोगों को साझा कर रहा हूं तो शायद आप लोग इस पे टेक it serious. और गाइस बहुत सारे प्रीवियस टाइम में हमने सिलेक्शंस दिया है, आप लोगों में से ही बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। एटीसी को हम लगातार कवर करते आए हैं और आप लोगों को बेहतर कंटेंट देते आए हैं। बस ये मेरी बात जान लीजिएगा कि एटीसी में कंपटीशन बहुत ज्यादा होता है। अगर आप पेपर अच्छे से नहीं टैकल करोगे, सिलेबस को बहुत अच्छे से नहीं टैकल करोगे और प्रॉपर टाइम नहीं दोगे तो इतना आसान भी नहीं है सिलेक्शन देना। सिलेक्शन आसान तभी हो सकता है जब आप इन डेप्थ कॉन्सेप्ट में जाओ, साथ साथ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी आपको अच्छे लेवल पे करनी पड़ेगी। अब ये देखो एप्टीट्यूड का, इन इन टॉपिक से आपको एप्टीट्यूड में आपको क्वेश्चंस आते हैं। बाकी आपका देखिएगा यहाँ पे फिजिक्स का सिलेबस है। तो गाइस ये आपको फिजिक्स में electrostatic, mathematics, thermal physics, moving, modern physics, wave and scalar and vector, electricity and बहुत सारे मिसलेनियस चीजें आपको पूछी जाती हैं। राइट now ये देखिएगा आपको मैथमेटिक्स, जहां से आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अब आप लोगों के मन में सवाल होगा कि इसके डिस्ट्रीब्यूशंस क्या होते हैं, तो जैसे जैसे अभी तो प्राइमरी जानकारी है, आप लोगों को और भी जानकारी मैं साझा करूंगा, तो अभी आप लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है, सारी जानकारी मैं आप लोगों को साझा करने वाला हूं, है ना। तो बस नोटिफिकेशन अगर आता है तो हम आप लोगों को हेल्प करते हैं, आप लोगों की जानकारी और बूस्टअप करते हैं। तो इंडिया का हर एक बच्चा इस वीडियो को जरूर लाइक करे और अपने दोस्तों को शेयर करें जो एटीसी के बारे में नहीं जानते हैं। तो हमने कंप्लीट जानकारी आप लोगों को दी थी। अब रही बात आप लोगों के मन में होगा कितनी वैकेंसी आएगी, तो थोड़ा सा वेट करते हैं यार, लेकिन ये है कि बहुत बड़ी वैकेंसी आएगी, मैं आपको बता रहा हूँ। और ऐसा नहीं कि ये अभी आएगा तो आगे नहीं आएगा, क्योंकि आने वाले समय में जैसा कि पहले से निर्धारित है कि थाउजेंड एटीसी ऑफिसर्स लेना है आने वाले समय में, उसमें कुछ पार्ट ये है। तो अब देखते हैं, कम से कम बल्क में वैकेंसी आएगी, दो सौ से कम तो नहीं आने वाली है। अब मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक बात बताना चाहता हूं, अगर आप एटीसी की तैयारी करना चाहते हैं तो इंजीनियर्स अड्डा आप लोगों को इंडिया का मोस्ट प्रीमियम कंटेंट देखिएगा, एटीसी का वीडियो कोर्स भी है, फिजिक्स का, मैथमेटिक्स का, जो कि छह सौ रुपए के आसपास है। मैथमेटिक्स और फिजिक्स का अलग अलग वीडियो कोर्स। एक हमारा लाइव प्लस रिकॉर्डेड, तो ये आपको एटीसी का ही है, करीब सोलह सौ रुपये का है, या आप लोग देख सकते हैं पंद्रह सौ रुपये का ये बैच पड़ेगा, जिसमें आपको नॉन टेक्निकल भी है, टेक्निकल भी है। ज्वाइन करने के लिए आपको रेफरल कोड की जरूरत अगर आपको पड़ेगी तो ये देखिएगा कोड वाई दो टू जीरो वन है, जिसको यूज करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट भी ले सकते हैं और प्रॉपर मेंटरशिप में आ जाएंगे, राइट। और मेरा आप लोगों से बस इतना ही सवाल है कि अगर आप प्रिपरेशंस अभी से स्टार्ट करना चाहते हैं तो कर दो, क्योंकि पंद्रह सोलह सौ रुपये में कुछ नहीं होना है। आपको एक बेहतर कॉन्सेप्ट मिल जाएगा, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मिल जाएगी और आपको एक मतलब सेलेक्टेड दायरे में आप अच्छी अपनी प्रिपरेशंस कर सकते हो। तो बस जो भी बेस्ट पॉसिबल हेल्प है आप लोगों को कर। बाकी जो लोग महापैक लिए हैं, इंजीनियरिंग डिसिप्लिन के रखते हैं, सिविल मैकेनिकल का या इलेक्ट्रिकल का, महापैक में ये चीजें ऑलरेडी कवर्ड है। और बस ये है, और भी अगर कोई किसी भी तरह की हेल्प की जरूरत है आप लोग बताइएगा, हम आपको पूरी तरह से डेडिकेटेड हैं हेल्प करने के लिए दोस्तों। तब तक के लिए keep learning, keep watching, bye bye, take care, अपना ख्याल रखो। और बाकी ये कोर्स का लिंक मैं वीडियो के नीचे कमेंट पे भी डलवा सकता हूँ, अड्डा की वेबसाइट से भी, और अड्डा टू फोर सेवन का ट्वेंटी फोर सेवन का एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लो, क्योंकि वहां पे इसके रिलेटेड सारी जानकारी आप लोगों को मिल जाती है। और जैसे कि कट ऑफ किया जाता है, कैसे आप लोग प्रिपरेशंस कर सकते हो, बहुत सारे थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस का फ्री पी डी एफ आप लोगों को मिल जाएगा। तो कोशिश करो अड्डा के एप्लीकेशन को आज ही अभी इनरोल ज्वाइन करो, जो कि फ्री है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मैं लगवा दूंगा। कीप लर्निंग, जय हिंद साथियों। और भी जानकारी मैं आप लोगों को जल्द ही साझा करूंगा और आप लोगों की वेबसाइट पे जैसे आएगी। Thank you.